जय भारत दोस्तों, GyanSky Classes के आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, क्लास टेंथ के सोशल साइंस के अंतर्गत आने वाली हमारी बुक हमारी अर्थव्यवस्था का पहला चैप्टर अर्थव्यवस्था एवं इसके विकास के इतिहास के बारे में पढ़ रहे हैं और आज के इस चैप्टर में हम इस वीडियो के अंतिम लेक्चर के बारे में आपसे हम डिस्कस करेंगे। इस चैप्टर के सारे वीडियो हमारे प्लेलिस्ट पर उपलब्ध है, आप जाकर के वहां पे आप चेकआउट कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। तो चलिए आज के इस लेक्चर में हम आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों, आज के लेक्चर में यानी कि इस चैप्टर के अंतिम लेक्चर में हम बात करने वाले हैं नरेगा के बारे में और गरीबी रेखा के बारे में। दोस्तों, नरेगा जो आपको यहाँ पे क्वेश्चन लिखा हुआ है कि नरेगा क्या है, ये बिहार बोर्ड में या किसी भी स्टेट बोर्ड में इसे मनरेगा के नाम से भी पूछा जा सकता है, क्योंकि नरेगा पुराना नाम है और नरेगा को ही चेंज करके मनरेगा कर दिया गया था, जिसके बारे में मैं आपसे आपसे आगे बात करूंगा। नरेगा क्या है? नरेगा का पूर्ण अर्थ होता है राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम, यानी कि N four N A for national, national उसके बाद क्या है ग्रामीण, national rural employment guarantee act, यानी कि नरेगा का पूर्ण नाम क्या हो गया, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम। इसको इंग्लिश में बोलते हैं national rural employment guarantee act, इसे संक्षेप में नरेगा कहा जाता है। यह योजना देश के ग्रामीण क्षेत्रों के गरीब मजदूरों के लिए रोजगार देने की एक गारंटी योजना है, यानी कि भारत सरकार द्वारा 2005 में इस एक्ट को पास किया गया था नरेगा को, और सबसे पहले 2 फरवरी 2006 को भारत सरकार द्वारा आंध्र प्रदेश के अनंतपुर गांव से इस योजना की शुरुआत की गई थी। इस योजना में सरकार ने प्रत्येक ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले मजदूरों को एक न्यूनतम मजदूरी, यानी कि काम के बदले एक न्यूनतम मजदूरी देने की बात करी थी, और वो प्रत्येक स्टेट के लिए अलग-अलग था। जैसे सबसे अधिक अगर आज नरेगा या मनरेगा के तहत सबसे अधिक जो भुगतान किया जाता है प्रति व्यक्ति प्रति दिनों का, वो आपको हरियाणा में है, जो लगभग तीन सौ अट्ठाईस रुपये के आसपास है, तीन सौ सॉरी तीन सौ संतावन रुपये के पास आसपास है। और अपने बिहार में ये पहले दो सौ दस रुपया था, जिसको बढ़ा करके दो सौ अट्ठाईस रुपया कर दिया गया है। यानी कि नरेगा के थ्रू या मनरेगा के थ्रू आज कोई व्यक्ति काम करता है, कोई मजदूर, तो उसको प्रत्येक दिन का पैसा मिलता है दो सौ अट्ठाईस रुपया, जो पहले मिला करता था दो सौ दस रुपया। और पूरे भारत में सबसे अधिक हरियाणा में है और वो मिला करता है तीन सौ संतावन रुपया। तो नरेगा या जो मैं आगे बताने वाला हूं मनरेगा, वो भारत सरकार का एक गारंटी योजना है रोजगार देने की। तो वही लिखा हुआ है कि यह योजना देश के ग्रामीण क्षेत्रों के गरीब मजदूरों के लिए रोजगार देने की एक गारंटी योजना है, जिसके अंतर्गत इन गरीब मजदूरों को साल में कम से कम सौ दिनों के लिए रोजगार, यानी कि इसमें गारंटी है कि सौ दिन उनको रोजगार मिलेगा ही मिलेगा। रोजगार अर्थात काम देने की व्यवस्था है। इस योजना में मजदूरों के लिए न्यूनतम मजदूरी दर सरकार द्वारा निर्धारित की जाती है और ये प्रत्येक स्टेट के लिए अलग-अलग होता है। यह योजना विश्व का सबसे बड़ा रोजगार योजना माना जाता है, जो आज समाज को आर्थिक रूप से मजबूती प्रदान कर रही है। यानी कि भारत सरकार के जो भी कार्यक्रम होते हैं, जैसे अगर कोई पक्की, अ, को, कोई कच्ची रोड बन रहा हो या कोई फिर नालों का निर्माण हो रहा हो या तालाब का निर्माण हो, उन ग्रामीण क्षेत्रों में उन निर्माण कार्यों में इन मजदूरों को लगाया जाता है और साल के कम से कम 100 दिन रोजगार इनको आ, सरकार जो है सुनिश्चित करती है और उसके लिए न्यूनतम मजदूरी तय होती है और प्रत्येक राज्य के लिए ये न्यूनतम मजदूरी दर अलग अलग होता है। दोस्तों बता दूं कि 2005 में जब इस, इस एक्ट को पास किया गया था तो इसका नाम नरेगा था, लेकिन 2010 में इसे बदलकर मनरेगा कर दिया गया। मनरेगा मतलब M G Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, ये Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act यानी कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम में लग गया है महात्मा गांधी। ये चेंजेज हुआ 2010 में, यानी कि मनरेगा का नाम अब, नरेगा का नाम अब क्या हो चुका है, मनरेगा हो चुका है। तो ये था हमारा नरेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जानना आपके लिए भी बहुत क्या है, जरूरी है। अगला क्वेश्चन जो है हमारा गरीबी रेखा क्या है। दोस्तों अक्सर हमारे मन में ये प्रश्न उठता है कि जब कोई लोग गरीबी रेखा में शामिल होते हैं या गरीबी रेखा बोलते हैं तो हम उसको आर्थिक स्थिति के रूप से तौल करके बता देते हैं कि इसके पास इतना एसेट्स है या इतना इसका फिनेंशियल कंडीशन है तो ये गरीब है या अमीर है। लेकिन भारत सरकार का यानी कि गरीबी रेखा का जो एक लाइन, काल्पनिक लाइन बनाया गया है उसमें इसकी परिभाषाएं अलग अलग तरह से मिलती है। वो कैलोरीज के रूप में डिसाइड होता है, यानी कि ऊर्जा जो हम लेते हैं कैलोरीज उसके रूप में डिसाइड होता है। तो चलिए हम बात करते हैं गरीबी रेखा क्या है। तो गरीबी रेखा एक काल्पनिक रेखा है जो गरीबी को निर्धारित करने के लिए योजना आयोग द्वारा बनाई गई है, यानी कि भारत सरकार के जो योजना आयोग विभाग है, विभाग है उनके द्वारा गरीबी लाइन को, गरीबी लाइन को निर्धारित किया गया है, जो एक प्रकार की कैसी रेखा है, काल्पनिक रेखा है। यह रेखा कैलोरी मापदंड पर आधारित है। किसके मापदंड पर आधारित है? कैलोरी मापदंड पर आधारित है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, आप कोई भी खाने का पदार्थ लेते होंगे, फ्रूट्स वगैरह, बिस्किट्स वगैरह, सबके पीछे में कैलोरी लिखा होता है, उसी कैलोरीज की मैं बात कर रहा हूं। और एक स्वस्थ मनुष्य को प्रतिदिन 2000 से 2500 कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो इसीलिए इस पे जो मापदंड है, यानी कि यह जो रेखा है वो कैलोरी मापदंड पर आधारित है। बैकग्राउंड में कुछ नॉइज आ रहे होंगे दोस्त, इसके लिए माफ़ी मांगता हूँ। तो यह रेखा कैलोरी मापदंड पर आधारित है, इसके बारे में और डिटेल हम बात करेंगे। अर्थात जो व्यक्ति ग्रामीण क्षेत्रों में 2400 कैलोरी प्रतिदिन तथा शहरी क्षेत्रों में 2100 कैलोरी प्रतिदिन प्राप्त नहीं कर पाता है, यानी कि कोई शहर में रहने वाला व्यक्ति है जो 2100 कैलोरीज भी प्रतिदिन नहीं प्राप्त करता, नहीं कर पाता है, और कोई गांव में रहने वाला व्यक्ति है वो अगर 2400 कैलोरी भी प्रतिदिन का नहीं प्राप्त कर पाता है तो वो व्यक्ति गरीबी रेखा के नीचे, यानी कि बीपीएल लाइन में उसको माना जाता है, यानी कि गरीबी रेखा से नीचे बिलो पॉवर्टी लेवल के रेखा में उसको माना जाता है। अब आप देख रहे हैं कि शहरी क्षेत्रों में 2100 और ग्रामीण क्षेत्रों में 2400, क्यों? क्योंकि शहरी क्षेत्र के लोग शारीरिक रूप से कम मेहनती कर, मेहनत करते हैं, तो इसलिए इनको 2100 कैलोरी की ही एक निर्धारित किया गया। लेकिन शहर के क्षेत्र, शहर के लोग जो होते हैं वो शारीरिक रूप से ज़्यादा काम करते हैं, इसलिए उनके लिए जो कैलोरीज निर्धारित है वो कितना है, 2400 कैलोरीज के लिए निर्धारित है। अब इस कैलोरीज को ऐसे समझते हैं कि हम जानते हैं कि किसी भी व्यक्ति के लिए जो बेसिक नीड्स है वो क्या है, भोजन। और भोजन में अगर हमें कैलोरीज जितना निर्धारित किया गया है उतनी निर्धारण, उतनी अगर हमें मिल रही है तो हम ठीक ठाक हैं, हम गरीबी रेखा में नहीं आएंगे, क्योंकि हमें भोजन कहाँ से प्राप्त होगा, इनकम से ही तो प्राप्त होगा ना। तो इनकम मेरे पास आ रहा है और उतनी कैलोरीज मुझे मिल रही है। अब कैलोरीज के हिसाब डिसाइड कर सकते हैं कि जैसे अगर मैं कैलोरीज के बारे में आपको बताऊं तो अगर हम एक रोटी खाते हैं, एक अगर स्मॉल साइज की रोटी खाते हैं तो उसमें लगभग 70 से 80 कैलोरीज पाया जाता है। अगर एक मीडियम साइज का हम रोटी खाते हैं तो उसमें 115 कैलोरीज पाए जाते हैं। अगर एक लार्ज रोटी हम खाते हैं तो उसमें 147 कैलोरीज पाया जाता है। तो हम अगर मीडियम को ही मान लें और 100 कैलोरी ही मान लें, अगर हम 4-5 रोटी खाते हैं तो 4-5 रोटी से हमें 400-500 कैलोरीज मिल जाती है। उसी तरह से अगर 100 ग्राम पका हुआ चावल खाते हैं तो 100 ग्राम पके चावल में 130 से 140 कैलोरीज पाया जाता है। तो अगर एक टाइम में आप एक खाते हैं तो लगभग 500 उधर और 140 130 उसको भी हम सौ सवा सौ के एवरेज में मान लेते हैं तो छः साढ़े छः सौ कैलोरीज आपको मिल जाता है सिर्फ दाल आ, रोटी और चावल से। बाकी हम सब्जी खाते हैं या कुछ और भी खाते हैं, मिल्क लेते हैं, तो इन सब मिला करके अगर एक एक व्यक्ति को प्रतिदिन 2400 कैलोरी या उससे ज़्यादा मिल रहा है तो वो स्वस्थ भी है और उसको गरीबी रेखा में नहीं काउंट किया जाएगा। इसलिए सरकार ने, भारत सरकार ने गरीबी रेखा को एक डिसाइड किया है कैलोरी मापदंड के हिसाब से। और ये मैंने आपको पहले भी बताया है कि एक मनुष्य को प्रतिदिन कैलोरीज 2000 से 2500 लेना चाहिए। अगर महिला है तो 2000 तक कम से कम, और अगर पुरुष है तो कम से कम 2500, उससे ऊपर हो सकता है, वो आपके शारीरिक क्रियाकलाप पर निर्भर करता है। अगर आप उससे ज़्यादा हार्ड वर्क करते हैं तो आपको थोड़ा सा और कैलोरी की आवश्यकता पड़ती है। अगर आप उम्र में छोटे हैं, आप अगर बच्चे हैं तो फिर आपको कम कैलोरी की आवश्यकता पड़ती है। लेकिन एक स्वस्थ मनुष्य को इक्कीस सौ से इक्कीस सौ से पच्चीस सौ कैलोरीज की आवश्यकता पड़ती है। तो आप समझ गए कि गरीबी रेखा एक काल्पनिक रेखा है जो गरीबी को निर्धारित करने के लिए योजना आयोग द्वारा बनाया गया है। यह रेखा कैलोरी मापदंड पर आधारित है, अर्थात जो व्यक्ति ग्रामीण क्षेत्रों में 2400 कैलोरी प्रतिदिन तथा शहरी क्षेत्रों में 2100 कैलोरी प्रतिदिन प्राप्त नहीं कर पाता है वह व्यक्ति गरीबी रेखा के नीचे यानी कि बीपीएल लाइन में, बीपीएल, बीपीएल सूची में वो शामिल हो जाते हैं। तो दोस्तों होप कि आज आपको इस चैप्टर का लास्ट वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप तक, अभी तक आपने हमारे इस चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जुड़े, हमें सपोर्ट करें। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।